दोस्तों, होम्योपैथिक दवाओं को खाने का सबसे अच्छा तरीका होता है कि हम हमेशा खाली पेट इन दवाओं को खाएं। जिन दवाओं को दिन में केवल एक बार खाना है उन्हें सुबह खाली पेट खा लेना चाहिए। मुंह में अच्छे से कुल्ला करके, गार्गल्स करके मुंह को साफ कर लेना चाहिए और उसके बाद हमें होम्योपैथिक दवाई खा लेना चाहिए। जिन दवाओं को दिन में दो बार या तीन बार या चार बार खाना होता है उन दवाओं को खाली पेट खाने का मतलब होता है कि हम उन दवाओं को खाने के लगभग आधे घंटे पहले या फिर दो से ढाई घंटे बाद ही खाएं और उस स्थिति में भी हमारे मुंह में किसी भी वस्तु का, किसी भी चीज़ का स्वाद नहीं होना चाहिए, ना ही हमारे मुंह में किसी भी चीज़ की गंध होना चाहिए, जिससे कि ये होम्योपैथिक दवाएं हमारे शरीर पर बहुत अच्छे तरीके से काम कर सकती हैं। तो हमें हमेशा ये ध्यान रखना है कि जब भी हम होम्योपैथिक दवा खाएं हमेशा खाली पेट खाएं और हमारे मुंह में किसी भी चीज़ का स्वाद या किसी भी चीज़ की स्मेल ना हो। अब बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि हम कच्चा प्याज खा सकते हैं या अदरक खा सकते हैं या हींग खा सकते हैं या इलायची खा सकते हैं या नहीं। बिल्कुल आप इन चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं। होम्योपैथिक दवाओं को खाते समय आप इन सभी चीज़ों को बड़ी आसानी से खा सकते हैं। बस याद ये रखना है कि जब भी आप होम्योपैथिक दवा खाएं इनमें से किसी भी वस्तु का, किसी भी चीज़ का स्वाद आपके मुंह में ना हो। यानी कि जब भी आप इन्हें खाएं तो इनके खाने से या तो आधे घंटे पहले होम्योपैथिक दवा खा लें या फिर इन्हें खाने के दो ढाई घंटे बाद जब कि आपने मुंह में अच्छे से कुल्ला कर लिया हो, अच्छे से गार्गल्स कर लिए हो, तब इन होम्योपैथिक दवाओं को खाएं तो आपको हमेशा होम्योपैथी के सबसे अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। लोग गलती यही कर देते हैं कि वो प्याज खाना छोड़ देते हैं, कच्चा प्याज, लहसुन, अदरक, हींग सब खाना छोड़ देते हैं, लेकिन फिर भी उनको मुंह में सफाई ना होने के कारण होम्योपैथिक दवाओं का अच्छा रिजल्ट देखने को नहीं मिलता है। ये होम्योपैथिक दवाएं आपको किसी भी ऑनलाइन फार्मेसी पर या आपके घर के नज़दीक किसी भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पर बड़ी ही आसानी से उपलब्ध हो जाएंगी। ये दवाएं हर होम्योपैथिक फार्मेसी पे उपलब्ध होती हैं, हर ऑनलाइन फार्मेसी पर उपलब्ध होती हैं, इसलिए आप वहां से इन दवाओं को प्राप्त कर सकते हैं। निरामय होम्योपैथी क्लिनिक से ना ही किसी मरीज को कोई दवा बेची जाती है और ना ही कोई दवा भेजी जाती है, इसलिए अपने नज़दीकी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर या ऑनलाइन फार्मेसी से ही इन दवाओं को प्राप्त करें।
नमस्कार दोस्तों, मैं dr. Swapnil sagar jain NIRAMAY HOMEOPATHY के अपने इस यूट्यूब channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, बहुत दिनों से मेरे पास कमेंट्स आ रहे हैं। जब भी मैं लाइव सेशन लेता हूं तब मुझसे बहुत सारे जो मेरे सब्सक्राइबर फ्रेंड्स हैं वो मुझसे कहते हैं कि cervical spondylosis के लिए या cervical spondylitis भी जिसे कहा जाता है उसके ऊपर एक वीडियो बनाऊं। तो मैं आज आपके बीच cervical spondylosis के बारे में बहुत सारी जानकारियां लेकर आया हूं कि ये क्या है, ये किन कारणों से होता है और किन होम्योपैथिक दवाओं से हम cervical spondylosis को पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। तो इस वीडियो को आप अंत तक देखें, क्योंकि इसमें मैं जो भी मेडिसिन आज बताने वाला हूं वो जो कॉम्बिनेशन है वो बहुत एक इम्पॉर्टेंट कॉम्बिनेशन है cervical spondylosis को ठीक करने के लिए और मुझे उसके उपयोग से बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि cervical spondylosis आखिर है क्या। दोस्तों, cervical spondylosis हमारी रीढ़ की हड्डी के सबसे ऊपर वाले हिस्से में, यानी गर्दन का ये जो हिस्सा होता है, इस हिस्से में होने वाली एक तकलीफ है, एक बीमारी है, जिसके कारण बहुत सारे मरीजों को बहुत तकलीफ होती है, बहुत ज़्यादा उन्हें दर्द होता है। कभी-कभी ये जो दर्द होता है, ये दर्द गर्दन से नीचे आने लगता है और शोल्डर पे आता है, यानी कि कंधों पे आने लगता है, अपर आर्म पे आता है, लोअर आर्म पे आने लगता है और कभी-कभी फिंगर टिप्स पे, यानी कि हाथों की उंगलियों के ऊपर तक, हाथों की उंगलियों तक ये जो दर्द होता है ये पहुंचने लगता है। इस दर्द के कारण कभी-कभी मरीजों में सुन्नपन भी आने लगता है उनके हाथों में और उनको हाथों से काम करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। ये जो बीमारी होती है, यानी कि cervical spondylosis जो बीमारी होती है, वो बहुत सारे कारणों से हो सकती है। तो सबसे पहले मैं आपको इसके कारण बता देता हूं। इसका जो सबसे प्रमुख कारण है वो है बढ़ती हुई उम्र, यानी कि उम्र के बढ़ने के साथ-साथ हमारे शरीर में, हमारी रीढ़ की हड्डी में कुछ परिवर्तन आने लगते हैं। उन परिवर्तनों के कारण वहां पर जो डिस्क होती है, जिसको इंटरवर्टिब्रल डिस्क बोला जाता है, उस डिस्क में डिहाइड्रेशन होने लगता है और उस डिहाइड्रेशन के कारण वहां पर वो जो डिस्क है वो पूरी तरह जो उसको नॉर्मल जैसा काम करना चाहिए वैसा काम वो नहीं कर पाती है और हमें cervical spondylosis की बीमारी हो जाती है। इसके अलावा कई बार उम्र के ही कारण हड्डियों में कुछ बदलाव आने लगते हैं, यानी कि सर्वाइकल जो वर्टिब्रा होती है, मैं आपको यहाँ पर एक डायग्राम बनाकर बता देता हूँ, एक वीडियो से मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि ये जो सर्वाइकल स्पाइन होती है, मतलब ये जो हमारी रीढ़ की हड्डी होती है, इसमें कुछ भाग होते हैं, जैसे ये C one, C two, C three, C four, C five, C six और सी सेवन, ये जो सात वर्टिब्रा होती हैं इन्हें सर्वाइकल स्पाइन बोला जाता है। ये हमारी पूरी रीढ़ की हड्डी है जो विभिन्न हड्डियों से यानी कि छोटे-छोटे पार्ट्स से मिलकर बनती है और इसके ये इस ऊपरी हिस्से को सर्वाइकल स्पाइन बोला जाता है। या इसको मैं इधर यहाँ पे छोटे डायग्राम से मैं आपको समझा देता हूं कि ये जो ये हिस्सा है जहां पर अभी इस समय मैं ये बता रहा हूं, ये सर्वाइकल स्पाइन होती है और इसमें C three, C one, C two, C three, C four, C five, C six और सी सेवन, इस तरह से ये वर्टिब्रा होती हैं जिनमें कभी कोई प्रॉब्लम आ जाती है तब उस कंडीशन के कारण जो दर्द होता है उसको cervical spondylosis कहा जाता है। ये यहाँ पर जो आप देख रहे हैं ये सर्वाइकल डिस्क कहलाती है। मेरे जो लेफ्ट हैंड पर मैं यहाँ पे कर्सर जो शो कर रहा हूँ, ये जो स्पेस है, ये जो पार्ट है, इस पार्ट को सर्वाइकल डिस्क बोला जाता है और इस डिस्क में डिहाइड्रेशन हो जाने के कारण, यानी कि इसके सूख जाने के कारण भी cervical spondylosis की बीमारी होती है। ये जो इसके अलावा भी cervical spondylosis बहुत सारे कारणों से हो सकता है। कभी कोई इंजुरी आपको लग सकती है, उस इंजुरी के कारण भी आपको cervical spondylosis की प्रॉब्लम हो सकती है, या फिर हमारा जो सोने का तरीका है उसके कारण भी हमें जो है गर्दन में दर्द की शिकायत हो सकती है, cervical spondylosis की शिकायत हो सकती है। हमारे पोस्चर के कारण, यानी कि हमारे जो बैठने की जो पोजीशन है वो किस तरह से है, हमारे सोने की जो पोजीशन है वो किस तरह से है। कई लोग होते हैं जो कि बहुत ज़्यादा गद्दे को, गद्दे और मतलब जो उनका तकिया वो जो यूज़ करते हैं, पिलो जो यूज़ करते हैं, वो बहुत ज़्यादा ऊंचा तकिया यूज़ करते हैं, जिसके कारण उनकी जब गर्दन, जब वो लेटते हैं तो गर्दन का ये हिस्सा और उनकी बाकी की रीढ़ की हड्डी के हिस्से के बीच में एक कर्वेचर डेवलप हो जाता है, जिसके कारण भी cervical spondylosis की शिकायत बहुत सारे लोगों को देखने को मिलती है। दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूं एक ऐसे कॉम्बिनेशन के बारे में जिसका उपयोग करने से हम cervical spondylosis के लगभग लगभग सभी केसेस को पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। इसमें जो सबसे पहली मेडिसिन आपको लेकर आना है दोस्तों वो है सिमिसीफ्यूगा रेसिमोसा। इसको एक्टिया रेसिमोसा भी बोला जाता है। सिमिसीफ्यूगा रेसिमोसा आपको 30 पोटेंसी में लेकर आना है और ये गर्दन में होने वाली स्टिफनेस यानी कि जकड़न के लिए एक बहुत अच्छी दवाई मानी जाती है। इसके साथ में आपको अगली जो मेडिसिन लेकर आना है वो है Kalmia latifolia. Kalmia cervical spondylosis के वे केसेस जिनमें जो दर्द होता है वो गर्दन से नीचे होता हुआ कंधों तक आता है, हाथों तक जाता है, उस कंडीशन में कालमिया लेटिफोलिया एक बहुत अच्छी मेडिसिन है और कालमिया लेटिफोलिया को भी हमें 30 पोटेंसी में लेकर आना है। इसके साथ तीसरे नंबर पर हमें इस कॉम्बिनेशन के लिए जो मेडिसिन लेकर आना है वो है एसिड फॉस। एसिड फॉस को हमें 30 पोटेंसी में ही लेकर आना है और एसिड फॉस भी सर्वाइकल स्टिफनेस और cervical spondylosis के लिए एक बहुत ही कारगर मेडिसिन मानी जाती है। इसके बाद जो चौथी मेडिसिन है वो है फैगोपायरम एस्क्यूलेंटम। फैगोपायरम भी हमें 30 पोटेंसी में लेकर आना है और इसकी जो खासियत है वो भी cervical spondylosis के वे केसेस जिनमें नंबनेस आने की शिकायत होती है, यानी कि हाथों में सुन्नपन आने लगता है, कंधों में सुन्नपन आने लगता है, उस कंडीशन में फैगोपायरम एस्क्यूलेंटम बहुत अच्छा काम करती है। इन चारों मेडिसिन की 10-10 ml की मात्रा आपको लेकर आना है और उसे एक पचास एम एल की एक शीशी लें और उसमें आप इकट्ठा कर लें। ये जो कॉम्बिनेशन होगा वो लगभग 40 एम एल बन जाएगा और 10 एम एल की स्पेस आप उसमें खाली छोड़ दें, इसको अच्छे से शेक कर लें। इस कॉम्बिनेशन में से आपको चार-चार बूंद दिन में तीन बार करके लेना शुरू करना है और आप इसको डायरेक्ट टंग पे भी रखकर ले सकते हैं या फिर एक चम्मच या दो चम्मच पानी में मिलाकर भी आप इस कॉम्बिनेशन को ले सकते हैं। इसके साथ ही आपको एक और मेडिसिन लेकर आना है और वो है हाइपेरिकम का mother tincture. Hypericum mother tincture की 10-10 बूंद दिन में तीन बार आपको आधे कप या एक कप पानी में मिलाकर पीना है और उस कॉम्बिनेशन और इस हाइपेरिकम मदर टिंचर के बीच में लगभग 5-7 मिनट या 10 मिनट का गैप जरूर रखना है। ये जो कॉम्बिनेशन है, ये मैंने आपको जो कॉम्बिनेशन बताया है, इस कॉम्बिनेशन के उपयोग से आपके cervical spondylosis के सभी तरह के केसेस को पूरी तरह से ठीक किया जा सकता है। दोस्तों, आज के लिए फिलहाल इतना ही। आगे के वीडियोस में हम बात करेंगे कुछ और नई बीमारियों के बारे में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।